जय माता के सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी जो हैं सुरक्षित ही हैं और माँ जगत जननी माँ अम्बे की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से और माँ के आशीर्वाद से फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं। और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि जैसे कि शिवरात्रि आ रही है, शिवरात्रि का पावन पर्व है और उसके साथ ही हम चाहते हैं कि हमारे घर में, हमारे परिवार में कोई भी रोगी ना रहे, किसी की भी शरीर में कोई बीमारी ना हो और धन धान्य की भी अपार कृपा हमारे ऊपर हो। क्या ऐसा उपाय करें जिससे माँ लक्ष्मी भी हमारे ऊपर प्रसन्न हो और साथ में माँ गौरी की भी कृपा हमारे ऊपर हो, शंकर भगवान की भी कृपा हो, शिव परिवार की कृपा हो। ऐसा क्या उपाय आपको करना चाहिए जिससे आपको धन की भी कमी जो है वो पूर्ण हो जाए और साथ में शारीरिक रोग जो हैं उनसे भी आपको छुटकारा मिले। दो चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। इन उपायों को अगर आप शिवरात्रि वाले दिन करेंगे, ये चीज़ें आप आ, करेंगे तो आपके शरीर के समस्त रोग दूर होंगे, साथ में आपको माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। क्या करना है, कैसे करना है, सारी जानकारी इसी वीडियो में मिलेगी, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो Like करें, Share करें, कमेंट करें और माँ के इस प्यारे चैनल को भी ज़रूर Subscribe करें ताकि ऐसी ही वीडियो आप तक डेली पहुँच सके और आपको पता चल सके कि किस तरह से हमें क्या करना चाहिए। अब बात करेंगे जैसे कि शिवरात्रि है और सभी को पता है कि प्रकृति की देन माँ गौरी ही है, उन्होंने ही प्रकृति को चलाया है, प्रकृति को जो है पनपते हैं। जब इस महीने सावन के महीने में आपने देखा ही है कि कितनी हरियाली होती है, हर जगह जो है हरियाली ही हरियाली होती है, बारिश का मौसम होता है, पत, फूल पत्ते हर चीज़ें जो है वो पनप रही होती हैं, अंकुरित होती हैं। और इस मौसम में आपको शिवरात्रि का भी त्यौहार आता है, शिवरात्रि के पावन पर्व का त्यौहार होता है। शंकर भगवान के जो भगत होते हैं वो बहुत ही धूमधाम से शिवरात्रि मनाते भी हैं। तो मैं आपको बताऊंगी कि आपको शिवरात्रि वाले दिन माँ गौरी को क्या ऐसा अर्पित करना चाहिए जिससे आपके समस्त रोग और साथ में जो है आपके घर में धन की कमी ना आए। आपको क्या करना है, आपको शंकर भगवान के मंदिर जब शिवरात्रि है जिस दिन, उस दिन आपने जैसे कि आक के फूल होते हैं, ये पौधा आपको कहीं भी मिल जाएगा, इजीली हो जाता है जंगलों में या आस पड़ोस में कहीं भी होता है, लोग घरों के घरों में भी लगाते हैं, गमलों में भी लगाते हैं। तो आक के आपने फूल लेने हैं, फूल लेने हैं आपने कम से कम इक्कीस हो या ग्यारह हो आपके पास वो फूल आपने माँ गौरी के श्री चरणों में वो अर्पित करने हैं। साथ में आपने शंकर भगवान पे बेलपत्र और जो है भांग धतूरा भी अर्पित करना है। फूल गुलाब के आपने अर्पित करने हैं, पंचअमृत आपने अर्पित करना है। मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है कि क्या-क्या हमें शंकर भगवान को अर्पित करना चाहिए शिवरात्रि वाले दिन, वो वीडियो आप देख लेना। और आज जो है आपने माँ गौरी के श्री चरणों में आक के फूल जो हैं वो अर्पित करने हैं और आह्वान करना है, ध्यान करना है माँ गौरी का कि हे माँ जगत जननी, मेरे घर में जो भी रोग हैं या मेरे घर में जो भी रोगी हैं जिसके लिए भी आप ये फूल अर्पित करते हैं, जैसे अपने पति के लिए आप कर रहे हो या पत्नी के लिए कर रहे हो, बच्चों के लिए कर रहे हो, कि माता-पिता के लिए कर रहे हो, तो आप उन समस्त रोगों को ख़त्म कीजिए और हमारे घर में सुख शांति समृद्धि दीजिए। साथ ही साथ हमारे घर में माँ लक्ष्मी की भी कृपा हो और लक्ष्मी माँ का सदैव हमारे घर में वास रहे, किसी भी तरह की कमी हमारे घर में माँ लक्ष्मी की ना हो, अन्न धन से हमारा घर हमेशा भरपूर रहे, भरा रहे। तो ये आपने मनोकामना करके आपने माँ गौरी के श्री चरणों में फूल अर्पित करने हैं और आह्वान से, ध्यान से आपने यही मनोकामना आपने बोलनी है। और अपनी मनोकामना बोलने के बाद आपने क्या करना है, आपने थोड़ा सा माँ गौरी के पैरों में कुमकुम जरूर लगाना है। कुमकुम लगा के अपने मस्तक पर उसको लगाना है और जो रोगी है, जो भी बीमार रहता है, उसके मस्तक पर भी आपने ये तिलक लगाना है, जिससे जो है आपके जो रोगी है, जो भी घर का मेंबर रोगी है, उसके शरीर के समस्त रोग दूर हो जाएं। और इस उपाय को करने के बाद आपके रोग अपने आप ही धीरे-धीरे ख़त्म होने लग जाएंगे। और थोड़ा-थोड़ा जो है आपने हर सोमवार की सोमवार जल चढ़ाकर जरूर आना है, उस रोगी के हाथों से ले जाके या उस रोगी को खुद वो खुद अपने हाथों से शंकर भगवान पे जल अर्पित हर सोमवार की सोमवार करना चाहिए। इससे भी आपके रोग समस्त दूर होते हैं और जो है आपके रोगों का नाश होता है, जो शारीरिक रोग जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, शरीर जो है वो हल्का फुल्का हो जाता है, बीमारियों से रहित हो जाता है। तो मैंने ये उपाय आपको बताया है। शंकर भगवान की शिवरात्रि आ रही है, शिवरात्रि पर आप ये उपाय कीजिए और समस्त रोगों से अपनी मुक्ति कीजिए। चलिए, जय माता।